सब्सक्राइब कीजिए महेश टेक्निकल चानल को प्रेस कीजिए बेल आइकन को लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए है नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है महेश आप देख रहे है महेश टेक्निकल तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एक न्यू कस्टम रॉम के बारे में जो आया है हमारे रेड्मी 3S, 3S Prime और 3X फोन के लिए तो गाइस इस रॉम का नाम है लेक्विड रिमेक्स तो गाइस ये रॉम के बारे में आपने नहीं सुना होगा क्योंकि ये रिसेंटली ही रिलीज हुआ है तो इस रॉम के ओ कैसे इंस्टॉल करना है कैसे हम इसे फ्लाश कर सकते है अप के फोन में TWR पे रिकावरी इंस्टॉल होनी चाहिए ये दोनों वीडियो मैं अल्रेडी बना चुका हूँ मेरे चैनल पर आपको ये दोनों वीडियो मिल जाएंगी या फिर आपको ऊपर कार्ड में भी लिंक मिल जाएंगी तो वीडियो आप देख लीजे और अपने फोन में TWR पे रिकावरी बिद अनलॉक्ट बुट्डडर कर लीजिए ओके गाईस तो आप देख सकते हैं मेरे फोन में अल्रेड़ी एक्स्टेंडेड रॉम को मैं इंस्टॉल कर चुका हूँ वो भी 8.1.0 ओरियो पर बेस्ट है तो गाईस हम इंस्टॉल करने वाले हैं रॉम की जिप फाइल और सेकेंडली आपको डाउनलोड करने हैं जी एपस फाइल तो दोनों की लिंक में आपको डिस्रिप्शन में दे दूंगा तो जैसे ही आप डाउनलोड कर लेंगे तो आपको आपके फोन को करना है रिकावरी में बूट तो गाईस TWRP रिकावरी में आप पावर मेन्यू का यूज़ करके जा सकते हैं या फिर आपकी कॉंबिनेशन का यूज़ भी कर सकते हैं तो आप देख सकते हैं यहां पर TWRP रिकावरी इंस्टॉल है तो लेटेस्ट TWRP आपको इंस्टॉल करना है जो है 3.2.1.0 उसके बाद आपको सबसे पहले करना है कर इंट राम का बैकट इनके स्ट फ्लाशिंग प्रोसिस में कुछ भी कलत हो जाता है तो आप इस राम बैकट पको रिस्टोर करके अपने फोन को पहले जैसा लुक दे सकते हो तो चलिए हम जाते हैं आप इंस्ट्रॉलाशन सेक्शन में तो आपको जाना है वाइप सेक्शन म Advanced Wipe में और यहां से आपको Dalvik catch system data, select करके आपको wipe कर देना है, तो आप चाहें तो internal memory को भी wipe कर सकते हैं, तो मैं यहां पर internal memory को भी wipe करने वाला हूं, अगर आपने ROM file internal memory में रखा है, तो आप internal memory को wipe ना करें, तो हमने wipe कर लिया है, wipe करने के बाद आपको simply जाना है install section में यहां से आपको find कर लेनी है, आपकी ROM file तो मैंने इसे sd card में रखा है तो मैं यहां से ROM file जो है liquid remix, plus यहां पर add more zip करता हूँ और यहां पर g apps को select कर लेता हूँ, मैं यहां पर g apps यूज़ कर रहा हूँ arm64.1 pico, तो आपको भी use कर सकते है, arm64.8.1 g apps file जो होनी चाहिए ओके गाइस, तो यहां पर flashing complete हो चुकी है, तो हम यहां पर clear dalvik catches को clear कर देते हैं इसके बाद आपको simply system reboot पे click करना है, do not install पे, तो आपका जो ROM है वो boot होने लग गया तो थोड़ा wait कर लेते हैं, जब तक हमारी booting complete नहीं हो जाते ही ओके गाइस, तो हमारा phone जो है, वो boot हो चुका है, तो हम इसे कर लेते हैं, setup तो थोड़ा time ले लेते हैं, setup करने के लिए ओके गाइस, तो हमारा phone जो है, फुली setup हो चुका है, यहाँ पर मुझे कोई भी crashing issues नहीं मिले हैं, आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको pixel की launcher मिल जाती है, और यहाँ पर बहुत ही कम applications आपको देखने को मिलती हैं, फाल्तू के applications आपको देखने को नहीं मिलेंगे, तो यह आपके RAM के लिए काफी अच्छी बात है, तो यहाँ पर आपको मैं सबसे पहले तो Android version दिखा दूँ, आप देख सकते हैं, liquid remix की ROM, 8.1.0, फुली stable है guys, यह unofficial build है, officially हमारे phone के लिए नहीं है, यह unofficial build हमें यहाँ पर द video calling perfect working है, तो यहाँ पर आपको कोई setting करने की जरुवत नहीं है, तो हम simply यहाँ पर secondly camera को test कर लेते हैं, क्योंकि बहुत लोगों को camera में दिखकते आते हैं, कि उनका camera काम नहीं करता, तो हम यहाँ पर camera भी test कर लेते हैं, और यह काफी अच्छे से काम कर रहा है, काफी अच्छ पैनल मिल जाता है, यहाँ पर बहुत सारे settings आपको देखने को मिल जाते हैं, मैं आप Bluetooth और Wi-Fi को बंद कर देता हूँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, liquid logs करके आपर एक option है, तो यहाँ पर आपको बहुत सारे customizations मिल जाते हैं, जैसे status bar, notification bar, quick settings, उसके बार buttons, lock screens, button customizations, बह battery backup भी काफी अच्छी है, मैंने इसे यूज किया है, परस्नली तो battery backup काफी अच्छी है, बेकार नहीं है, तो आप इसे daily driver के लिए use कर सकते हो, इस ROM को काफी stable ROM आपको यह देखने को मिल जाती है, तो guys, यहाँ पर हम RAM performance भी चेक कर लेते हैं, कोई lag वगर हमें मिलता है या नह आप डाउनलोड कर सकते हैं, Redmi 3S Prime या फिर 3S के लिए, तो description में लिंक देने वाला हूँ, आप डाउनलोड कर सकते हैं, तो guys, अगर आपको एक वीडियो पसंद आते हैं, तो please like कीजिए, share कीजिए, subscribe कीजिए हमारे चैनल को, जिसका नाम महिष टेक्निकल्स, थैंगे सुमज जाउनलोड दोग ठाउनलोड कर सकते हैं, तो क्या एक एकषड़ एक सकते हैं, तो क्या वीडियोग एक वाज़ जाएक कीजए, तो कि तो